अलो फ्रेंट्स आप देख रहे हैं फल्म बीट और मैं हूँ आपके साथ क्रतिका सीरियल ससुराल सिमरकाटू की कहानी में अब आरफ काफी जादा गुस्ते में नजर आ रहा है सच मानिये आरफ की जो ताजा तस्वीरे हैं उन तस्वीरों को देख कर ये कहना गलत नहीं होगा कि आरफ पर भूत सवार है गगन की जान लेने का जैसे ही आरफ को पता चलता है कि गगन ने गितांजली देवी को कर लिया है किटनाप वैसे ही आरफ का गुस्सा साथवे आस्मान पर पहुंच जाता है वो बौखला जाता है जब वो देखता है कि गगन बंदूक को गितांजली देवी के सर पर मार कर उन्हें बेहोश कर देता है ये देखते ही आरव तिलमिला उठता है आरव बंदूक लेता है और वो हॉस्पिटल से ही निकल पड़ता है गगन को तलाश करने और उसे जान से मारने के लिए हाला कि सिमर बहुत कोशिशे करती है आरव को संचाती है लेकिन आरव इस बार किसी की कोई बात नहीं मानता वही दूसरी तरफ गगन अधीती और अपने बच्चे के लिए तड़प रहा है वो बार बार यही कह रहा है कि मेरे बच्चे को कुछ नहीं होना चाहिए मैं अधीत को स्विकार करना चाहता हूं मैं अधीती से शादी करना चाहता हूं लेकिन ओस्वाल परिवार का कोई भी शक्स उसकी बात सुनने को तयार ही नहीं है मजबूरी में आकर गगन को इतना बड़ा कदम उठाना पड़ता है वो गितांजली देवी के सर पर बंदूक मार कर उन होगा क्या वाकि में अधीती और गगन का एक बार फिर से मिलन हो पाएगा क्या वाकि में अधीती का अबोशन नहीं होगा इस वीडियो में एतना ही